सोना चांदी ना मागू ना मागू हीरे मोती अंधेरों में भटक रहा हूँ मागू तेरी जोती मुझे कर दे रोशन तू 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 मुसी यसु में मेरे अजीजो मैं पास्टर रोशन लाल United Kingdom से आपके साथ आज फेर हाजिर हुआ हूँ और आज का जो हाजर होने का मकसद है वो यह है कि हम सब आज एक खास बात सीखने जा रहे हैं और खास बात यह है कि हम मुकद्स जुमा या गुड फुराइडे या जिसे हम मुबारक जुमा भी कह सकते हैं उसके बारे में सीखने जा रहे हैं क्योंकि अक्सर हम सालहा साल से यह सुनते आए हैं कि गुड फुराइडे आ रहा है गुड फुराइडे है और गुड फुराइडे आया तो क्यों साल में हम एक ही दिन को और एक ही जुमा को गुड फुराइडे कहते हैं या एक ही जुमा क्यों मुबारक है बाकी जुमा मुबारक क्यों नहीं है और इस जुमा को अगर मुसी मसलूब हुए तो क्या एक अजीब बात नहीं है कि मुसी ही लोग अपने लीडर अपने नभी को और उनकी डेट के दिन को अपने अज़ाद दिन के डेट के दिन को सेलिबरेट करते हैं ये जीब है गहर कौमे इसके बारे में बहुत अजीब महसूस करती है कि आपका कोई मर गया हो और उसकी डेट अनिवरसरी आप इतनी धूमदाम से मनाए और खुशी से मनाए अजीजों इस जुम्ह की इस फजीलत के लिए या इसका दूसरे जुम्ह से अलहदा होने के हवाले से सीखने के लिए हमें खुदा के कलाम में उसके दुनिया के अब्तिता से शुरू करना पड़ेगा फिर हम इस जुम्ह की एहमियत के बारे में सीख सकेंगे और समझ सकेंगे जी आजीजों मसीह कैलेंडर में गुड़ फ्राइडे जो है वो बाइबल में बहुती एहमियत का हामिल है कि सुपराने आइदनामे से शुरू करते हैं थेक है क्योंकि हम उसे ही तो बाइबल को शुरू ही प्राइदनामे से शुरू करते हैं पैदाश की किताब से तो खुदा के किलाम में हमने उसमें जाके देखना पड़ेगा और फिर इस जुम्ह तक आना पड़ेगा अजीजो जब आप पराने एहतनामा की तारीख में जाएंगे तो फिर ही आप इस जुम्ह को समझ पाएंगे या इस जुम्ह के मुबारिक होने को समझ पाएंगे अजीजो जब आदम और हवा जिने खुदा ने अपनी रफाकत के लिए तखलीक किया था वो दोनों सांप यानी शेतान के बहकावे में आकर और खुदाबाब की मानिद ने को बद की पहचान में उसकी मानिद बनने के ख्याल से नाफरमानी में गिरे और नाफरमानी में गिनने से वो गुना में गिरे क्योंकि उन्होंने खुदा के हुकम को पीछे डाला और अपने लालच को के हम खुदा के बराबर हो जाएंगे खुदा की बराबरी के लालच को सामने रखा तो वो जो था गुना में गिर गए और जब गुना में गिर गए तो खुदा जो पाकीज़गी का खुदा है खुदा जो डिसिप्लन का खुदा है वो बदी को देख नहीं सकता तो वो आदम और हवा जो खुदा बाब ने अपने साथ रफाकत रखने के लिए बनाये थे जिनके साथ वो ठंडे में आके बाद चीट करते थे उन्हें वो जगा जो खुदा बाब ने उनके लिए ठहराई थी यानि बाग अदन में खुदा की हुदूरी से निकाल दिये गए और जब वो खुदा की हुदूरी से निकल गए तो वो रिष्टा जो खुदा बाब का उनके साथ था यानी वो हर रोज खुदा से बाचीत करते थे और खुदा की दूरी में चलते फिरते थे और हर चीज जो दुनिया में उस वक्त उनके लिए थी बनाई गई उन सब काईनात की चीज़ों को वो इंजॉय करते थे तो इस रिष्टा के टूटने की वज़ा से जुदाई की वज़ा से वो फिर खुदा के साथ उस रफाकत में ना रह सके एक्सक्यूज मी अजीज़ बनी आदम अपनी हमाकतों से हर वक्त खुदा को दुख्खी करने में कभी बाज नहीं आया बावजूद के खुदाबाब की बरकतें और हवा पानी गज़ा रोशनी की सूरत में खुदाने कभी नहीं रोकी वो फिर भी अपनी महबत को अपनी महरबानी को अपने शिफीक होने को हम पर इस तरह जाहर करता रहा है लेकिन लू के वक्त तक आते आते बनी आदम ने इस कदर नाफरमानी की इंतहा कर दी थी के खुदा इसकदर मलूल हुआ दुखी हुआ के उसने ये कहा के मैं इनसान को और इस जमीन से हमेशा के लिए मिटा डालूँगा जी हाँ खुदा बहुत डिसपॉइंटेट था और इसलिए जब ये सुर्तिहाल बन गई तो फिर खुदा ने जब अपना प्लैन जो था उसको एक्सक्यूट करने वाला था तो अजीज़ों खुदा को नुह और उसका घराना इसी जमीन पर मिला जो रास्त बाजी से चलता था खुदा से डरता था और उसकी मर्जी के मताविक अपनी जिन्दगी गुजारता था तो फिर खुदा ने जब उनकी जिन्दगियों पर नजर की तो खुदा ने कहा कि मैं इस घराने में के जरीए से इस बनीन और इन्सान को फिर से एक नई जहद दे कर और जो नाफरमानी पहल गियुए है ऐसे लोगों को जो मेरी मर्जी के मताविक नहीं चलते उनको फना कर दूँगा तो खुदा ने नू के जरीए से कष्टी बनवाई और उसमें हर तरह के जानदार और कीड मकोडे परिंदे हर तरह के उसमें अंदर आए और नू का घराना आठ जाने सब अंदर थे और पानी ने आके पूरी दुनिया को डबो दिया और सिर्फ वो आठ जाने और वो जानवर जो कष्टी में आये थे और वो परिंदे और वो कीड मकडे आज भी दुनिया में मौजूद हैं तो क्या हुआ कि खुदा ने जब देखा इस सारी तकलीफ को जिस से वो बुरे लोग जिने खुदा मिटाने जा रहा था पानी से तो फिर खुदा दुक्षी हुआ और नूर को जब बहर आने के बाद जब उसने कुर्बानी चिराई तो फिर खुदा ने उसकी राहत अंगेज खुश्पू लेकर और खुदा ने कहा कि मैं आइंदा के लिए जो इनसान है उन्हें पानी से दुबारा से खत्म नहीं करूंगा जी हाँ पैदाश की कताब में उसके आठ बाप की एकी साहित में आपके सामने पढ़ता हूँ यहां इस तरह से लिखा है और खुदावन ने उन उनकी राहत अंगेज खुश्पू ली और खुदावन ने अपने दिल में कहा कि इनसान के सबब से मैं फिर कभी जमीन पर लानत नहीं बेजूंगा क्योंके इनसान के दिल का ख्याल लड़कपन से ही बुरा है और ना फिर सब जानदारों को जैसा अब किया है मारूंगा सो खुदा ने एक वादा फरमाया कि दुबारा से खुदा ऐसे सब जानदारों को हलाक नहीं करेगा क्योंके इनसान का दिल जो है बच्पन से पैदा होते ही बुरा है जी हाँ अजीज़ों खुदा इनसान के इस दिल को रास को जान गया और फिर उसने जानदारों को पानी से हलाक करने का प्लैन मेशा के लिए खत्म कर दिया अजीज़ों खुदा अपने वादों पर काईम रहता है और वो रहा भी मगर उलाद आदम फिर बिगरती चले गए फिर खुदा ने अबराहम को चुना कि उसकी उलाद के जरीए से अपने लिए वादे के फर्जंद उसमें से जो के खुदा के वादे का फर्जंद इजहाद के जरीए से अबराहम के उलाद में से उनके जरीए से जमीन पर एक ऐसा हिस्सा काइम करे जिसमें उसके लोग यानि अबराहम के उलाद और खुदा के लोग कठे रह सकें और उसके उसकी हुजूर में उसकी फर्माबरदारी से रह सकें और विक्ड दुनिया को विक्डनेस के साथ जीने को छोड़ दिया जाए लेकिन अजीज़ो खुदा ने इसके लिए जब अबराहम को अपना प्लैन दिया और फिर इसके लिए खुदा ने इबराहम से एक एहद बांदा जी हाँ खुदा ने उसे बताया के जो बेटा तेरे सुल्ब से पैदा होगा वो ही मेरा वाद़ का फर्जन्द होगा और फिर उसकी उलाद में से ये लोग मेरे कहलाएंगे और फिर खुदा ने उससे जब उसने खुदा के हजूर आया क्दा ने उसके साथ भी एक एहद बांदा और वो एहद क्या था वो एहद ये था के इबराहम को खुदा ने बताया कि वो किस तरह से मेरे हुजूर कुर्बानी करे और मैं उसे अपना प्लैन दूँगा विदाश सुलाबाब की चार आए से 21 आए तक इसके बारे में पूरा जिकर है क्योंकि वक्त की कमी है मैं ये सब पढ़ नहीं सकता लेकिन क्या हुआ था वहाँ थोड़ा थोड़ा आपको मैं बियान कर देता हूँ तब खुदावन का कलाम उस पर नाजल हुआ और उसने फरमाया ये तेरा वारिस ना होगा यानि लॉंडी का फर्जंद इसमाइल बलके जो तेरे सुल्ब से पैदा होगा वो ही तेरा वारिस होगा और वो उसको बाहर ले गया और कहा कि अब आसमान की तरफ निगाह कर और अगर तू सितारों को गिन सकता है तो गिन और उससे कहा के तेरी ऐुलाद ऐसी ही होगी और वो खुदामद पर एमान लाया और उसने उसके हक में उसे रास्तबाजी शुमार किया और उसने उसे कहा मैं खुदामद हूँ जो तुझे कस्दियों के उर्ष से निकाल लाया तुझको ये मुल्क मीरास में दूँगा और उसने कहा ऐ खुदामद मैं क्यों कर जानू कि मैं उसका वारिस हूँगा और फिर उसने कहा खुदाने उसे प्लैन दिया मेरे लिए तीन बर्स की एक बच्चिया तीन बर्स की एक बकरी और तीन बर्स का एक मेंधा और एक कुमरी और एक कबुतर का बच्चा ले और उसने उसने उन सबों को लिया और उनको बीच से दो टुकड़े किया और हर टुकड़े को उसके साथ के टुकड़े के मुकाबल रखा मगर प्रिंदों के टुकडे ना किये तो जब ये हुआ तो उसके बाद वो कुर्बानी करके टुकडे गोश्ट के राकर के उन जानवरों के इबराहम दुआ कर रा था तो खुदा ने सूरज के डूबते ही अंधेरे के टाइम में खुदावन ने उसे दिखाया के तनूर में से धुआ उटता है और एक जल्टी मशल उन टुकडों के बीच में से होकर गुजरी यानि अबराहम ने वहां खुदा को उस मशल की सूरत में उस आग की सूरत में वहां से गुजरते वे देखा और एक जल्टी मशल उन टुकडों के बीच में से होकर गुजरी उसी रोज खुदा ने इबराहम से एहद किया और फरमाया ये मुल्क द्रिया मिसर से लेकर उस बड़े द्रिया यानि द्रिया फरात तक कीनियों तिंजियों कदमूनियों हित्यों फिर्जियों और रफाइम अमूरियों और कनानियों और जसासियों और यबूसियों समेथ मैंने तेरी उलाद को दिया है तो अजीज़ों यह सारी वो गैरकों में थी जो बुद्परस्टी करते थी गैर मामबूदों को मानती थी और खुदा के खलाफ चलने वाली थी लेकिन यहां खुदा ने अबराहम के साथ एक नया एहद बांदा मगर उसके दर्मियान में खुदा ने इसे यह बता दिया के तेरे जी औलाद है वो यह मैं तेरी यह ऐसे पढ़ता हूँ और उसने अबराहम से कहा यकीन जान तेरी नसल के लोग ऐसे मुलक में जो उनका नहीं परदेसी होंगे और वहां के लोगों की घुलामी करेंगे और वो चार सो बर्स तक दुख और उनको चार सो बर्स तक दुख देंगे लेकिन मैं उस कौम की अदालत करूँगा जिसकी वो गुलामी करेंगे और बाद में वो बड़ी दौलत लेकर वहां से निकल आएंगे जी आजीज़ों खुदा ने कई सो साल पहले अबराहम को बता दिया था कि उसकी उलाद जिससे वादा की सर्जमीन मिलनी है उसे गुलामी में से होकर गुजरना पड़ेगा और वो गुलामी थी मिस्सर की गुलामी जी आजीज़ों खुदा के कलाम के मताबक इबराहम इजरहाक और याकूब की उलाद यानी बनी इसराइल चार सो साल मिसर में गुलामी की हालत में रहे और फिर खुदा वाप ने मुसा को चुना के बनी इसराइल को मिसर की गुलामी से आजाद कराएं और वहां की सर्जमीन में ले जाएं जो वादा की सर्जमीन है खुदा ने मौजजात और वबा के ज़रिये से मिस्रियों को अपने कवी होने का सबूत दिया मगर फराउन बार बार दिल सक्त करके बनी इसराइल को जाने ना देता था फिर खुदा बाप ने बनी इसराइल की नजात और गुलामी से चुटकारे के लिए एक दिन ठहराया और वो दिन था जिसे हम पास ओवर कहते हैं यानी इबरानी कैलेंडर के मताबक सोला इबरानी कैलेंडर के मताबक जो था निसान के महीने में ये दिन ठहराया गया जो कि उसकी 14 तारिक थी 14 निसान और बनी इसराइल को एक हुकम दिया कि हर खानदान मिलकर एक बे एब बर्रा लें उसे कुर्बान करें और उसका खून लेकर अपने दर्वादों की चोक्टों पर लगाएं और बाकी जो गोश्ट है वो पका के वो रात को खा लें और मौत का फृरिष्टा जब रात को वहां से गुजरेगा तो मौत का फृरिष्टा उस मुलक में से जब मिसर में से गुजरेगा तो मिसर के सब पहलूठों को मार देगा मगर जिसके घर पर वो खून का निशान लगा होगा बर्रे के खून का निशान वो घर बच जाएगा और वहां कोई वबा नहीं आएगी और उनके घर कोई नहीं मरेगा सो अजीजों खुदा ने उस राद बनी सराइल को मिसर से फातिहाना तौर पर निकाल कर खुदा कादर ने अपनी कुद्रत और अपने कामों को दिखाते हुए उन्हें समंदर के पार पहुंचा दिया वक्त नहीं कि इसकी सारी डिटेल में जाया जाए लेकिन यहां जब बाहर आगए फिर खुदा बाप ने मुसर से पहाड पर बातें की और उन्हें शरीयत यानि अपना कलाम और अपने अहकाम उन्हें दे दिये ताके वो उनकवानीन और खुदा के अहकामात को जो शरीयत थी माने और उस पर अमल करें और खुरूच की कताब 24 बाप की 4 से 8 है तक हम इस वाक्या को देखते हैं जो मैं अब आपके सामने बता रहा हूँ और जब ये सब लोगों को कठा किया गया वहां तो फिर क्या हुआ के वहां भी कुर्बानिया की गए और मुसा ने खून लेकर उन कुर्बानियों का बांसो में भरा और कुछ कुर्बानगा पिछिड़का और फिर खुदा के अहकामात सुनाए और सब लोगों ने वादा फरमाया खुदा के साथ एहद किया कि हम इन सब पर अमल करेंगे जी हाँ मैं फिर से बता देता हूँ खुरूच की कताब चौबिस वाब चार से आठ हाय तक ये बात लिकी हुई है तो असीजो जब ये काम हुआ उन्होंने वादा कर लिया और खुदा ने अपनी बरकतें उनको देने का वादा कर लिया तो उन दोनों के दर्म्यान एक एहद बादा गया और मुसा ने वो खून लेकर बनी असराइल पर चिरका सब लोगों पर उसका चिरकाओ किया और वो सब उस एहद में बंद गए खुदा के साथ वफादारी से चलने के और रजीज़ों वो खुदा की परस्तिश करने लगे और खुदा के साथ साथ चलने लगे मगर उन्होंने उन सारे बुद परस्तों को और सारे ऐसे लोगों को जो खुदा की नाफरमानी में चलते थे अपने अंदर से अलग ना किया और पिर उनके साथ मिलकर फिर उन्ही की मानिद बनना श्रू हो गए और इनसान फिर से घैर माबूदों की परस्तिश करने लगा और खुदाने उन्हें अभिया कराम के जरीए से अपने नबियों के जरीए से बार बार समझाया बार बार तंबी की बार बार सजाएं भी दी लेकिन वो बाज ना आए और उन्होंने ना सिरफ अंबिया को मारा उनको कुर्बान किया उनको हलाक किया बलके उन्हें सताया और उन्हें पागल और दिवाना और पता नहीं किया कुछ कहा गया लेकिन अजीजों ये सब कुछ जब खुदा ने देखा और ये भी देखा कि बक्रों और बच्छों का खून जो है वो इनकी गुनाह के मौफी के लिए काफी नहीं है क्योंकि बच्छे और बक्रे इनसान का नेमल बदल नहीं हो सकते इनसान का बदल सिर्फ इनसान ही था और आदम ने जब गुनाह में गिरा तो अपनी जो हालत थी उसकी वो एक मुकमल गुनाह से मुबर्रा जिसम था और उस गुनाह के मुकाबले में एक ऐसे बर्रे की जुरूरत थी जो बे आईब तो हो उसमें कोई आईब ना हो लेकिन साथ साथ इनसानी जिसम के बिलकुल बराबर हो यानि इनसान के मुदले में इनसान ही हो लेकिन वो इनसान हो जिसने कभी कोई गुनाह ना किया हो जिसके अंदर गुनाह की सिरिष्ट ना आईई हो इसलिए खुदा बाप ने मसी यस्व को इनसान के तरीके कार से नहीं बलके खुदा के पाक रूँ ने मकदसा मरियम के बतन में आकर उसे हामला किया और खुदा का पाक रूँ खुद जिसम में बेवी बन गया और मसी यस्व जो है वो इनसान बना ये खुदा ने इस तरह से फिलैंट बनाया कि अब वो अपने बेटे को दुनिया में भेजेगा क्योंकि उसकी जात में कोई गुनाह नहीं है और वो पाक रूँ है और जिसके लिए हर एक कौम मानती है हर एक कौमे उसको जानती है हर एक किताबे उसकी गवाही देती है कि वो गुनाह से मुबर्रा था और खुदा ने इस तरह से ये किया कि अपने बेटे को दुनिया में आपके और मेरे लिए कुर्बान होने के लिए भेजा क्योंकि खुदा का किलाम हमें बिताता है कि बैलों और बक्रों का लहू इनसान के गुनाहों के कुर्बानी का बदलना था तो अजीजों चौदा निसान की शाम को जी हां फिर मैं वापस आ रहा हुँ चौदा निसान की शाम को जो इदे फसा के तौर पर मनाने का खुदा ने बनी इसराइल को हुकम दिया था जिस रात वो मिस्सर से निकले थे और खून दरवादों पर लगाया गया था बर्रे का खून और उस बर्रे के खून के सबब से वो बच गए थे तो एक दफ़ा फिर हम यहां देखते हैं कि इस चौदा निसान को यिस्समसी जो ठीक तेटीस साल और च्छे महीने के थे उसराइदे फसावन आते हैं अपने शागिर्दों के साथ सब बैटे हैं और इदे फसाव वो ही जो पासवर की का खाना है उसमें शामिल है और उस खाने के दौरान मसी यस्सु ने एक निया एहद बांदा खुदा ने एक निया एहद बांदा जी हां यस्सु ने एक निया एहद बांदा पाकरू ने एक निया एहद बांदा खुदा बेटे ने एक निया एहद बादा। खुदा उन्य यसु ने फरमाया जब वो खा रहे थे तो यसु ने रोटी ली और बरकत दे कर तोड़ी और शागिर्दों को दे कर कहा लोग खाओ ये मेरा बदन है फिर प्याला लेकर शुकर किया और उनको दे कर कहा तुम सब इसमे से पियो क्योंकि ये मेरा वो एहद का खून है जो बतेरों के लिए गुनाहों की माफी के वास्ते बहाया जाता है मैं तुम से कहता हूँ के अंगूर का ये शीरा फिर कभी ना पियोंगा उस दिन तक के तुम्हारे साथ अपने बाप के बादशाही में नया ना पियों जी हाँ अजीज़ों ये एक नया एहद खुदामद यसू ने बादा एक एहद इबराहम के साथ कुर्बानी करके बादा गया दूसरा एहद मुसा के साथ कुर्बानी करके बादा गया और ये जो निया एहद यसुर के जरीए से माधा गया उसके लोगों के लिए जिनके लिए यसुर कुर्बान होने जा रहा था ये उनके लिए ये निया एहद था और इस निये एहद में यसुर कुद अपना लहू हमारे और आपके बलके सारी दुनिया के गुनाहों के लिए बहाने चाह रहे थे और अजीज़ों आपको पता होना चाहिए कि ये जो मुकद्स जुमा है इसकी फजीलत ये है कि इस एहद की जो तकमील है इस एहद की जो तकमील है वो अगले दिन जुमा के दिन जहूर पजीर हुई अगले दिन ये लोगों के सामने आई यानि ये सुमसी को रात को गत्सम्नी बाग से किरफतार किया गया उस पर जलम किया गया पुरी रात सुबह उसे बाच्छा के अवाले किया गया पैंटिस प्लातिस के खोड़े लगे और उसके सर पर कांटो का ताज लगाया गया और सूली उसके इस कंदे पर रखकर उसे गलगटा के मकाम पर ले जाया गया जिसका मतलब है खोपड़ी के खोपड़ी उस जगा पर उसे मसलूब किया गया और जब वह वह मसलूब हुआ तो खदामन यसू लहु लुहान थे काटो के ताज के सबब से उन कोडों की मार के सबब से और उन खीलों के सबब से जो हाथों पैरों में ठोके के थे और उसने वहाँ अपनी जान सलीपर बनीन और इनसान के लिए कुर्बान की और नेज़ा जो उसकी पसली में लगा खदा का कलाम हमें बताता है कि वहां से खून और पानी बेह निकला जो आपकी मेरी अलके कुल काइनात कुल दुनिया की नजात के लिए बहाया गया था क्योंकि बगएर खून बहाय माफी नहीं और वो खून एक ऐसा खून था जिसमें कोई एब नहीं था कोई गुना नहीं था वो इनसान के एरादे से पैदा नहीं हुआ था बलके खुदा ने अपने पाक रूख के जरीए से यसु को क्रिये यसु को मरियम के बतन में बेजा था और वो ही मुकदस जिसम वो ही कामल जिसम जिसमें कोई एब नहीं था अजिज़ों हम इसका दावा यू करते हैं कि यहन्न रसूल के इंजील में मसी यसु ने खुद इस बात का चैलेंज किया सारे जो लोग मजभी लीडर वहां थे उनको और हकूमत के अख्यार वालों को लोगों को कहा तुम में कौन है जो मुझे गुना थाबत करता है आज तक किसी भी दुनिया के लीडर ने ये बात नहीं की होगी और अगर की तो वो जूटे थे और उस वज़ा से उन्होंने उसकी सजा भी पाई होगी लेकिन यसु की जिन्दगी में वाकि कोई गुना नहीं था वो गुना से और एब से मुबर्ण था इसलिए वो इस कुर्बानी के लाइक था और ये कुर्बानी जुमा के दिन जुमतल मुबारिक के दिन गुड फ्राइडे के दिन हुई थी आपकी और मेरी और पूरी दुनिया के काइनात की नजात के लिए सारी वनेनों इनसान की नजात के लिए इसलिए हम इस फ्राइडे को हम इस Friday को मही साल में एक दफा जो दिन आता है इसे हम गुड़ फॉराइड़ के एग हमारे लिये मस्यों के लिए यह यस्यों की मौत का दिन नहीं बलके हमारे लिये खुशी का दिन है क्योंके हमारे लिये खुधाने नजात का बंदोबबद किया हमारे लिए नजात के लिए कुर्बानी दी गई हमारे लिए वो बे एब बर्रसली पर कुर्बान हुआ और हमारा खुदा के साथ राप्ता काइम कर गया और वो राप्ता इस तरह से काइम हुआ के हैकल में जो खुदा का घर था यहुदी शरीयत के मताबग उसमें एक मकाम ऐसा था जहां कोई भी अंदर नहीं जा सकता था हाई परीस्ट के लावा वो भी साल में एक दफ़ा क्योंकि वहां खुदा की हजूरी होती थी और खुदा की हजूरी में चाने और रोकने वाला जो पड़ता था वो फट गया और खुदा ने सिंबल के तोर पर बता दिया कि अब इनसान और मेरे दर्मियान कोई भी डिसकनेक्शन नहीं है अब मेरे पास जब चाहे आ सकते हैं इस लहू से धुलने के बाद अब मेरे लोग हो गए हो और मैं आपसे बाचीत करने के लिए हर वक्त त्यार हूँ आपकी आवाज सुनने के लिए त्यार हूँ आपसे बाते करने के लिए त्यार हूँ जैसे आदम और हवा से खुदा बाते करता था और अजीज़ो इसी जुम्हे के दिन जब यसु सलीब पर थे तो हमें कलाम में से पता चलता है कि उन्होंने साथ कलमात बोले जो दुनिया को बदलने के लिए और हम सब को बदलने के लिए एक बड़े निशान है जियान लुका की इंचील उसके तेईस बाप की चौनती साहत में लिखा है कि मसी यसु जब सलीब पर थे जब एगनी में थे तकलीफ में थे तो ख़दावन यसु ने वहां अपने सताने वालों के लिए दुआ की और कहा एबाप इन्हें माफ कर क्योंके नहीं जानते के क्या करते हैं कभी देखा सताने वालों के लिए तालीमात ये हैं के एंट के बदले पत्थर जरूर मारो किसी ना किसी से बदला जरूर ले लो लेकिन वो फरमा के सूली पर मरते वें के इन्हें माफ करते हैं माफी का सबक हमें सलीब पर उसी दिन जुम्ह को ही देखने को मिला इसलिए ये गुड फराइडे है और गुनाहों, दूसरी बात जो वहां चीखने को मिली कि गुनाहों की माफी के और तुमारे इकरार करन के खुदा के पास आने में और उस इकरार की कबूलियत में कोई वक्त मकरर नहीं है आप कभी भी किसी भी वक्त अपने गुनाहों का इकरार करके किसी भी उमर में खुदा के साथ अपना रिश्टा काइम कर सकते हूँ और वो डाकू जो मसीयसू के साथ सलीब पर दोनों तर चड़ाएगे थे एक दाकू ने जब अपने गुनाहों के करार किया और मसीयसू से कहा कि जब तो अपनी बाश्चाहत में आए तो में याद करना मसीयसू ने फरॉआया मैं तुस्से वादा करता हूँ आज ही तु मेरे साथ फिर्दौस में होगा आज ही अजीज़ों बहुत सारे लोग दावा करते हैं कि उनके अंबिया कराम और उनके लीडर जो है वो ने ले जाएंगे जन्नत में लेकिन किसी ने नहीं का के अगर तु मुझ पर इमान लाया तो आज ही तु जन्नत में चला जाएगा लेकिन सिर्व मसी यसू सलीप पर ये कह कर गए और इसलिए ये हमारे ये गुड फुराइडे है और फिर अपनी तंगी की हालत में दुखों की हालत में परेशानी की हालत में जानकनी की हालत में अपने माबाप को नहीं भूलना ये भी ये सुने फ्राइडे को ही सलीप पर हमें सिखाया जी हाँ अजीजो सलीप पर जान देते वे अपनी माँ को नीचे खड़े देखा जिसमानी माँ जो जिस समय दुनिया में उसे लाई थी तो उसे अपने शागिर्द के हवाले किया कि इसकी देखवाल करना उसे अपनी माँ को नहीं भूला आप और मैं अपनी तंगी के दिनों में माबाप से आँखे चुरा जाते हैं लेकिन ये सुने ये सिखा दिया कि आँख नहीं चुरानी है बलके उनके लिए इंतिजाम करना है आप ने इंतिजाम करना है क्योंकि आपकी माँ है आपका बाप है आपका दादा है आपकी दादी है ये ये सुने उसी दिन से कहा था इसलिए ये गुड फराइडे है और अजीजों ख़दा की हضूरी से कभी गाफल नहीं होना आपको सारा वक्त महसूस होदा रहना चाहिए कि खुड आपके साथ है और जब कभी खुड आपसे अलैदा हो तो आपको फौरान एसास हो जाए कि खुड मेरे साथ नहीं है क्योंकि ये सु जब दुनिया के गुना लिये वे सलीब पर था जी हाँ ये सु जब दुनिया के गुना लिये वे सलीब पर था तो बाप गुना के साथ नहीं रह सकता आस्मानी खुड गुना के साथ नहीं रह सकता इसलिए वो उससे अलग हुआ जैसे ही वो उसे अलग हुआ, यसुने फौरान कहा, आए खुदावन, आए मेरे खुदा, तुने मुझे क्यों छोड़ दिया, तुने मुझे क्यों छोड़ दिया, जी हाँ, जो, एक्सक्यूज मी, इबरानी जबान में, इल्फाज है, एली एली लामा शबकतानी, जी हाँ, यह इबरानी जबान के लफज है, यह अरबिक जबान के लफाज नहीं है, और यहां खुदाने अली को नहीं पकारा, यहां मुस्य यसुने अली को नहीं पकारा है, एली एली, लामा शबकतानी, यहाँ मेरे खुदा, तुने मुझे क्यों छोड़ दिया, यह हीबरू जबा की इलफाज है जिसका तर्जमा ये है और सेम इलफाज एक पेशन गई कोई के तोर पर डाउद नभी के जबूर में भी लिखे गए हैं तो अजीजो हम इसे देखते हैं कि खुदा जब यसु से लहदा हुआ तो यसु से बरदाश ने कर सके और उन्हें ने कहा और इसका जो ह रसूल की इंजील 27 बाप की 26 आएथ में और वहां के अवाले से जो हवाला था वो है यहाना रसूल की इंजील 19 बाप की 26 और 27 आएथ में और इसी तरह से फिर खुदा जो है खुद खुदा इंसान बनके आया हुआ और सूली पे लटका हूआ आप को मेरे लिए गुड़ान देने के लिए खामल जिसम में था लेकिं बदन में इंसानी बदन में होते हुए वो प्यासा था कृष्व किसा मैं प्यासा हूँ आप और मैं जितने भी रुहानी बन जाए लेकिन हमारी जिसम की जरूरतें कम नहीं होती वो अपनी जगा काई में रहती है इसलिए जब जिसम में खून बह जाने से डी हैड्रेशन होई तो वो प्यासा भी था बास मसी थे ओलोजियन्स कहते हैं कि वो आपकी और मेरी रूह का प्यासा था और उस प्यास में फिर उसने आवास की और उसने कहा कि मैं प्यासा हूँ और उसे सिर के में स्पंज डबो कर उसे दिया गया जिसे उसने पिया नहीं था खुदा आपकी और मेरे जिसम की प्यास रखता है आपकी और मेरी रूहों की प्यास रखता है ये भी हमने गुड फराइडे को ही सीका है और वसी ने सिलीप पर गुना पर फता पाई और शेतान को वहां हरा दिया क्योंकि शेतान का दावा था कि हर शक्स जो जिस्म लेकर आएगा वो खुदा की नाफरमानी में गिरेगा लेकिन मसी यसू सिलीप पर जान देने तक भी किसी नाफरमानी में नहीं गिरे थे और खुदा ने शेतान पर यसू की सूरत में फता पाई और उसका काम तमाम किया और जब उसका काम तमाम हुआ तो खुदा का वो मिश्यन इनसान को खुदा के साथ रीकनसायल करना दुबारा से रफाकत में लाना इस मिशन का इखताम होने जा रहा था तो मसी यसू ने छटा कलमा जो कहा उसमें उसने कहा के तमाम हुआ इस फिनिश्ट अब हो चुका शैतान अब तू और कुछ नहीं कर सकता अब हो चुका सो क्या हुआ कि यसू के ये अलफास थे और उसने बता दिया कि ये तमाम हो चुका है और इसे यहन्ना रसूल के इंजील 19 वाब की 30 आएत में आप पड़ सकते है और ये भी गुड फ्राइडे के दिन ही हुआ और इसके साथ साथ आखर में खुड़ावन ने हमें ये सिखाया कि हमारा खुडा के साथ रिश्टा आखरी सांस तक काईम रहना चाहिए जो साथवा कलमा मसीय सुरे फरमाया लुकर सूल की इंजील और इसकी 33 बाब की 46 आएत में ये लिखा है वह लिखा है कि मैं अपनी रूँ तेरे हाथों में सूपता हूँ जी हाँ यस्व ने जो रूँ जिसम लेकर आई थी उसे खुडा के हाथ में सूप दिया तो अजीजों ये है गुड फ्राइडे ये गुड फ्राइडे इसलिए है कि आपकी और मेरी बरकत का सबाब है ये गुड फ्राइडे इसलिए है कि आपकी और मेरी नजात का सबाब है ये गुड फ्राइडे इसलिए है कि ये एक नया एहद है जो अब तूटने वाला नहीं है ये काइम रहने वाला है क्योंकि इसके लिए बैलों और बक्रों और बच्छरों का खून नहीं कोई उंट की कुर्बानी नहीं हुई बलके खुदा के बेटे ने जिसम लेकर उस जिस आपके लिए मुबारक हैं मेरे लिए मुबारक हैं हम सब के लिए मुबारक हैं और आज की दिन कैसे हम दुखी रह सकते हैं कैसे हम अफसोस में रह सकते हैं कैसे हम रो सकते हैं क्योंकि हमारे लिए तो हमारा मिलाब खुदाबाब से हो गया इस दिन बेशक जब हम किसी से बहुत रसे के बाद मिलते हैं तो खुशी के आँसु तो निकल ही जाते हैं लेकिन वह दुख के नहीं होते हैं इसलिए अगर कोई मसीह आपको कभी रोते हैं नजर आभी जैंड़ तो वह खुशी के आँसु है क्योंकि मिल, मिलाब, खुदा, बाप के साथ जो आदम और हमारे के गुनाद के सबब से तूट गया था फिर से काइम हो गया अजीजों, आज मैं आप से स्वाल करता हूँ क्या आप ने इस जुम्हे की फजीलत का फाइदा उठाया है? क्या आप यसु के लहु की कुर्बानी के जरीए से कुछ पासके हैं? कुछ हासल किया है? या अब तक सिर्फ कहानियां समझ के इसे अग्नोर करते रहे हो? आज खुदावन आप से कलाम कर रहा है जी हाँ, आप से कलाम कर रहा है वो कह रहा है के जान मैंने अपनी दी, खुदी या बेश बहा ताके पाए तु जिन्दगी और मौत से हो रहा जी हाँ, वो यही कह रहा है आपको मौत से छुडा कर खुदावाब की हुदूरी में ले जानना चाता है अगर आप आज अपने सर को जुका के कहें कि यसू मैं तेरे लोहू की खदर करता हूँ और इस कुर्बानी को कभूल करता हूँ मुझे इस लोहू से धो के पाक साफ कर दे ताके मैं भी खुदा की हजूरी में रह सकूँ तो खुदा आज इसी वक्त आपको नचात देगा आप चाहे बिमारी के बिस्तर में हैं आप चाहे ट्रैवलिंग में हैं आप चाहे कहीं भी जा रहे हैं खुदा आज आप से बादा करेगा कि आज ही तु मेरे साथ फिर्दास में होगा आईए हम सरों को चुकाते हैं जिन्दगी के मालिक तेरे इन बच्चों ने तेरे कलाम को सुना है और मेरा इमान है कि तुने इनके दिलों तक इस बात को पहुंचा है बख्ष दें कि जितने लोग आज इस लहू में धुलना चाहते हैं और जो इसके बाद इस वीडियो के ज़रे से दुल लें गए वो सब तेरे हुदूरी में कभूल हो और तेरे बेटेबैटियां कहलाएं तो जो अबा फादर कहर के पकार सकें अभाब कह के पकार सकें और वो रिष्टा जो आदम और हवा से खतम हो गया था दुबारा बाहल करा सके यसमसी नासरी के नाम से आमीन आप सब को मेरी तरफ से Community of Christ Church बात से United Kingdom से जुमतल मुबारक मुबारक हो और आपकी जिन्दिया में इसका असरा है आमीन प्राइब आपकी जिन्दिया में इसका असरा है आमीन